How to fix Paytm for Business app not responding and black screen problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है Paytm for Business app का ये प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं। कभी-कभार दोस्तों ऐसा प्रॉब्लम, अ, इसलिए हो जाते हैं कि, अ, Paytm या, अ, Paytm for Business app का ये जो प्रॉब्लम है, ठीक है, कभी-कभी इसलिए हो जाता है क्योंकि ऐप के अंदर पे बग आ जाते हैं और साथ ही साथ में दोस्तों ऐप अगर आपका करप्टेड हो जाते हैं या फिर ऐप डेटा क्रश हो जाते हैं तो उन सब के वजह से प्रॉब्लम करते हैं, ठीक है। तो फ़िलहाल, अ, इसको कैसे सॉल्व किया जा सकते हैं और कैसे सॉल्व करना है ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखें और जो भी दोस्तों यहाँ पर सॉल्यूशन होगा उसको फॉलो करें, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कीजिए। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों एक बार चेक करके देखिएगा, अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो ठीक है, अगर, अ, प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते हैं, ठीक है, तो आपको जाना है प्ले स्टोर एंड then यहाँ पर सर्च करना है Paytm P A Y T M business, ठीक है। उसके बाद इस ऐप को अपडेट कर दीजिए। ऐप अपडेट करने से दोस्तों आपका जो यहाँ पर ऐप बग प्रॉब्लम है वो सॉल्व होगा, app data corrupted problem solve होगा, app data crash problem solve होगा, ठीक है। ऐप रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है वो यहाँ पर आप फिक्स कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ऐसा, अ, कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इश्यू हो जाते हैं तो आप सिंपली ये सॉल्यूशन को फॉलो कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों ऐप को अपडेट कीजिए, मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए एंड then चेक करके देखें, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और दोस्तों अगर सॉल्व हो जाते हैं प्रॉब्लम तो ठीक है, किसी किसी का तो सॉल्व हो जाते हैं, इतना में किसी किसी का नहीं हो पाते, ठीक है। लेकिन मान लीजिए अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होते तो फिर क्या करना है, तो दोस्तों आप जाइए सेटिंग पर और नेक्स्ट सॉल्यूशन को फॉलो कीजिए। नेक्स्ट पे दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन करना है, उसके बाद आपको, अ, यहाँ पर ऐप एंड नोटिफिकेशन पर जाना है, ठीक है। तो ऐप एंड नोटिफिकेशन आप यहाँ पर सर्च कर लीजिएगा। ऐप एंड नोटिफिकेशन पे जाए, उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है Paytm for Business। तो यहाँ पर दोस्तों आपको app and notification, manage app, install app, app management, app manager करके ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो इसमें जाइए, इसमें जाने के बाद आपको सर्च करना है Paytm for Business. तो ये हो गया, ठीक है, मिल चुका है। स्टोरेज एंड कैश पर जाए, क्लियर स्टोरेज ओके कर दीजिएगा। ये करने के बाद आपको बैक करना है, स्टोरेज पर जाना है, ओके ये हो चुका है। अभी परमिशन पर जाना है और परमिशंस को अलाउ कर देना है, ठीक है। तो सारे परमिशंस यहाँ पर अलाउ कीजिए। सारे परमिशंस अलाउ करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर बैक कीजिए। बैक करने के बाद आप जो है मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए एंड then दोस्तों चेक करके देखिए आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। कई लोगों का प्रॉब्लम इतना में सॉल्व हो जाते हैं, तो आपका भी सॉल्व हो जाना चाहिए। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं तो ठीक है, अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पाते हैं बाय एनी चांस तो आप जाइए प्ले स्टोर, उसके बाद आपको ऐप अनइंस्टॉल कर देना है। अनइंस्टॉल करने के बाद आप जाइए setting, scroll down, system and then system को अपडेट कीजिए। सिस्टम अपडेट करने के बाद दोस्तों आप जो है यहाँ पर सिस्टम अपडेट करने के बाद, ठीक है, आपको सिंपली री इंस्टॉल कर लेना है आपका Paytm for business. री इंस्टॉल करने के बाद आप जो है यहाँ पर क्या कीजिएगा, मोबाइल को रिस्टार्ट करके चेक कीजिएगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है Paytm for business app problem solve कर सकते हैं। तो ये कॉम्प्लीट सॉल्यूशन को फॉलो कीजिए और इस तरीके से आपका जो प्रॉब्लम है वो फिक्स कीजिए, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.